हेलो दोस्तों, वेलकम बेक टो एपस अपडेट योटोब सानल, दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, अगर आपका फैस्बूक एकाउंट है, फैस्बूक एकाउंट का जो आपका प्रोफाइल का जो आपका नेम है, वो नेम को बदलना चाहते हो, आपका जो फैस्बूक का नेम हैं बदल नहीं रहा है, तो बिलकुँ सई वीडियो पे आए हो, इस वीडियो में बताऊंगा, कि फैस्बूक का नेम को आपके ऐसे सेंज कर सकती हो, तो इस वीडियो को दोस्तों शुरू से लेके लाज तक जरूर देखना, तो दोस्तों आपको फि फैस्बूक में नेम है आसिफ खन, और यह खन की जगा मैं यहाँ पे अलग नाम दोओंगा, देखना मैं अभी फैस्बूक का नाम सेंज करके आपको लाइप दिखाऊंगा, तो इसके लिए बहुत लोग यह सोचते हैं कि उसके लिए पासूर देना ज़रूरी है, तो क्या क्या सेटिंग करना पड़ता है, नाम सेंज करने के लिए और कौन सा सेटिंग कहा मिलेगा, तो इस वीडियो को आप बिलकुल स्किप मत करना, तो वीडियो को आगे बढ़ने से पहले दोस्तो एक रिक्वेश्ट करता हूँ, जो वीडियो देख रहे हो, आपको इसी खुश फेश्बुक नेम सेंज, ठीक है, यह कमेंट कर दिना है, जैसे यह कमेंट कर दोस्तो, कमेंट हो जाएगा, फेश्बुक नेम सेंज, फिर आपको करना क्या होगा, आपका सिंप्ली फेश्बुक जो एकाउंट है, सिंप्ली फेश्बुक में चले जाना है, जैसे पर click करने के बाद Mita account center, जो कि देख रहे हो, इसी account center पे आपको click करना होगा, यही पर setting मिलेगा, क्योंग न अब फेस्बॉक में update आपडेट करना है, कर देने के बाद ही आपको यह setting मिलेगा, फिर आप देख सकते हो, जो कि यहाँ पर आएगा, जैसे profiles, sessions, प्राउंड पास्वूर्ट यंश त्रह से अगर्य वगर्या तो आपको करना क्यों होगा सिम्पली जब प्रॉफाइल देख रहे हो इस पर उसी प्रोफाइल पर क्लिक करने के साथ-साथ इस तरफ से फिर ऊपन हो जायँगा तो थोड़ा ड़ाम कर लो फिर यहां पर प्रोफाल में आपका फैस्बुक का लोगों दिखेगा आपका फैस्बुक का नाम आएगा तो इसमें आपको क्लिक कर दिना होगा फिर जैसे दोस्तों इसमें क्लिक करोगा इसमें क्लिक कर दिने के साथ-साथ जैसे कि अभी देख रहे हो यह लोडिंग ह sense करने के बाद first name आ चुक है जो कि आसिफ फिर last name खान दिया था तो अभी यह जो खान जो है इसको हटा लेता हूँ हटा के मैं देता हूँ एक ऐसी नाम दे देता हूँ देखो यह दे दिया देने की बाद यहां पर बोल रहे है if you sense your name you cannot sense it again for 60 days मतलब अगर आपने एक बार ना नाम देना है देना है जैसे की देख सकते हो अभी नाम बदल दिया है देने की बाद फिर अभी में simply review sense पे click कर लेता हूँ जैसे आप review sense पे click करोगे तो इस तरफ से आएगा तो आभी में यही देता हूँ देने की बाद save sense पे click कर देता हूँ जैसे save sense पे click किया तो देख सक तो बिल्कुल इसी तरह से सेंज हो जाए